नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे पसलियों के दर्द की या ribs pain की। पसलियों का दर्द या ribs pain जो है वो कई कारणों से हो सकता है। हो सकता है कि पसलियों में डायरेक्ट चोट लगी हो, किसी प्रकार की सूजन आई हो, किसी प्रकार का इन्फ्लामेशन हो, जिसके कारण पसलियों में लगातार दर्द आपको बना रहता है। हो सकता है कि किसी प्रकार की फेफड़े की बीमारी के कारण, चाहे वो निमोनिया हो, टीबी हो, प्लूरिसी हो, प्लूरल इफ्यूजन हो, ब्रोंकाइटिस हो, या और भी अन्य किसी भी तरह की फेफड़े की बीमारी के कारण आपको महसूस हो रहा हो कि मेरी पसलियों में दर्द हो रहा है। हो सकता है कि यकृत यानी कि लीवर में सूजन आई हुई हो, जिसके कारण पसलियों में दर्द महसूस हो रहा हो, या लगातार आपके शरीर में गैस बन रही हो, जिस गैस के कारण अंदर से पसलियों के आसपास के क्षेत्र में भारीपन लग रहा हो, पसलियों के आसपास का क्षेत्र फैल रहा हो, फूल रहा हो, जिसके कारण आपको पसलियों पर दबाव या पेन की अनुभूति हो रही हो। तो कारण कई सारे हो सकते हैं, परंतु आज के इस video me मैं आपको पसलियों के दर्द के लिए या ribs pain के लिए जो ट्रीटमेंट बताने जा रहा हूं वह उस तरह के पसलियों के दर्द के लिए है जिसके बारे में सभी तरह की जांच करने के बाद भी आपका डॉक्टर किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंच पा रहा हो कि आपको पसलियों का दर्द किस कारण से हो रहा है, या आप भी अपने आप में ये पता नहीं लगा पा रहे हो कि मुझे जो बार-बार पसलियों में दर्द हो रहा है वो किस कारण से हो रहा है। पसलियों में दर्द जो जब भी आप अपने फेफड़े का थोड़ा सा भी मूवमेंट करते हैं या आपके शरीर का ऊपरी हिस्से में जरा सा भी मूवमेंट होता है और आपको पसलियों में दर्द होने लगता है। जैसे यदि आप थोड़ा सा भी सांस जो है तेजी से लेते हैं या आप जो है गहरी सांस लेते हैं, अनुलोम विलोम प्राणायाम, कपालभाति करने की कोशिश करते हैं, आपको पसलियों में दर्द होता है। जब भी आप छींकते हैं, जब भी आप खांसते हैं, जब भी आप जम्हाई लेते हैं जिसमें आपके फेफड़े का मूवमेंट ज़्यादा होता है, तो आपको पसलियों में दर्द होने लगता है। आपको उठते समय, बैठते समय या जब आप लेटे हैं तो करवट लेते समय जैसे ही आपकी पसलियों का मूवमेंट होता है उसमें दर्द होने लगता है। तो इन सभी केसेस में यदि आपको कोई इसके पीछे का एक कारण नहीं मिल रहा है दोस्तों, तब आपको मेरे द्वारा बताया ये वाला फार्मूला अपनाना है। बहुत ही श्योर शॉट फार्मूला है और आपके पसलियों का दर्द देखते ही देखते सात दिन, दस दिन या ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिनों में पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। जनरली आप एक बात का ध्यान रख लीजिए, सबसे पहले तो आपको आपकी पसलियों के दर्द में पहले तो आपको बहुत हल्के में नहीं लेना इसको, और अपने आसपास के किसी डॉक्टर को मिल करके पहले पसलियों के दर्द के बारे में यदि कोई कारण है तो उसके बारे में जानना चाहिए। हो सकता है आपको फेफड़े की किसी बीमारी के कारण पसलियों में दर्द हो रहा है और आप पसलियों के दर्दों को हल्के में लेकर के अपनी बीमारियों को बढ़ा लें, तो आपको ऐसा नहीं करना है, क्योंकि यदि किसी कारण से ये हो रहा है तो उस कारण को दूर करना जरूरी है। जैसे उदाहरण के लिए हम ये मानकर चलते हैं कि यदि किसी को मान लीजिए ट्यूबरकुलोसिस हो गया, टीबी की बीमारी हो गई है, उसे अभी तक नहीं पता है और पसलियों में दर्द होने लगा है, तो जरूरी है कि पहले वो अपनी जांचें करा ले और कोई कारण निकल रहा है तो वो कारण पता कर ले।
यदि वो कारण दूर हो जाएगा, आप उस कारण के लिए ट्रीटमेंट लेंगे, वो कारण दूर हो जाएगा तो पसलियों का दर्द ऑटोमेटिक ही दूर हो जाएगा। परंतु हम किस प्रकार के दर्द की बात कर रहे हैं, इसके कुछ उदाहरण मैं आपको देता हूँ। जैसे अभी कुछ समय पहले हमारे पास लगातार ऐसे मरीज आ रहे थे जो लगातार पंद्रह दिन एक महीने तक खांसी से परेशान रहे। उनकी खांसी पूरी तरह से ठीक हो गई, किंतु उसके बाद भी उनकी पसलियों का दर्द बंद नहीं हुआ। उनका पसलियों का दर्द ठीक उसी प्रकार से हो रहा था जैसा उन्हें खांसते समय होता था। वो तरह तरह के डॉक्टरों के पास गए, वहाँ पर कई सारी जांचें हुई, टीबी की जांच हो गई, उनके फेफड़ों के एक्सरे वगैरह हो गए, सारी जो है ब्लड की रिपोर्ट्स नॉर्मल आ रही है, मतलब सारी रिपोर्ट्स, सारे एक्सरे सभी नॉर्मल आने के बाद इवन कुछ डॉक्टरों ने सिटी स्कैन तक किया, वो भी नॉर्मल आया। इसके बाद भी पसलियों में दर्द हो रहा है, कारण कुछ पता नहीं है कि आखिर ये दर्द हो किस कारण से रहा है। तब दोस्तों हम इस तरह का जो फार्मूला है इसका यूज़ करते हैं, वो बहुत शानदार इसके परिणाम मिलते हैं। लेने के साथ दस पंद्रह दिनों के अंदर ये दर्द पूरी तरह से हट जाता है। जब आप किसी एलोपैथिक डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो ऐसी कंडीशन में अपने तरह तरह के अस्त्र जो है सब चला लेते हैं, क्योंकि कुछ कारण तो समझ में आ नहीं रहा कि ये हो क्यों रहा है। कोरोना के बाद भी कई सारे लोगों के लंग्स जब बहुत ज़्यादा डैमेज हो गए थे, तब भी जब वो कोरोना की स्टेज से पूरी तरह से बाहर आ गए थे, उनकी सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल आई थी, तब भी कई सारे मरीजों में पसलियों का दर्द बना हुआ था। तो ऐसी कंडीशन में आपको ये फार्मूला यूज़ करना है। अब देखिए, जैसे मैंने बात अभी निकाली थी पर पूरी नहीं कर पाया कि एलोपैथिक डॉक्टर क्या करते हैं कि पसलियों में दर्द बना हुआ है तो वो एक एंटीबायोटिक चला देंगे, एक आपको पेन किलर दे देंगे ताकि आपको पसलियों के दर्द में आराम रहे। कोई ज़्यादा समझदार डॉक्टर होगा तो वो आपको एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन भी साथ में दे देगा और मल्टीविटामिन वगैरह डाल देंगे, गैस की गोलियाँ डाल देंगे। इन सबको लेते हुए होता क्या है कि जैसे ही आप मेडिसिन ले रहे हैं सुबह की, सुबह आपको दर्द नहीं हो रहा, शाम की ले रहे हैं शाम को आपको दर्द नहीं हुआ, परंतु जैसे ही कोई भी एक टाइम की आपने मेडिसिन छोड़ी फिर से दर्द उस समय हो जाता है, क्योंकि वो दर्द थोड़ी देर के लिए गायब हुआ था जब तक उस मेडिसिन का असर था। पर मैं जो आपको फार्मूला बता रहा हूँ इसे आप लीजिए सात दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, परंतु फिर से बोल रहा हूँ पहले आप अपने डॉक्टर को जरूर दिखाइए। हम जो आपको मेडिसिन बता रहे हैं ये एडिशनल है, मतलब आप अपने डॉक्टर की सलाह के साथ साथ उसके बताए हुए इलाज के साथ साथ इस ट्रीटमेंट को फॉलो कीजिए। अपने डॉक्टर से कहिए कि ये मेडिसिन भी हम क्या ले सकते हैं साथ में, आप मेडिसिन लीजिए और फिर देखिए कितने बेहतरीन परिणाम आपको मिलते हैं। इसमें आपको केवल दो कॉम्बिनेशन बनाना है, दो अलग अलग बाटलों में। सबसे पहली बाटल में आपको दो दवाई मिलानी है, ध्यान रखिएगा Arnica 30 पोटेंसी में और Rhus tox 30 पोटेंसी में। यहाँ पर मैं जितनी भी दवाइयाँ बता रहा हूँ सारी की सारी दवाएं 30 पोटेंसी में ही मिलानी है। तो पहली बाटल में हम मिलाएंगे Arnica 30 पोटेंसी में और Rhus tox 30 पोटेंसी में, दोनों ही बराबर बराबर मात्रा में मिला करके जो मिक्सचर बनेगा उसकी पांच बूंदे सुबह, पांच बूंदे दोपहर और पांच बूंदे रात में, या तो सीधे जीभ पर डालेंगे या एक चम्मच पानी में डालकर पिएंगे।
जो दूसरी बाटल लेंगे उसमें दोस्तों हम तीन दवाएं मिलाएंगे। पहली रेननकुलस बल्बोसा, दूसरी दोस्तों हम दवा मिलाएंगे ब्रायोनिया और तीसरी दवा हम मिलाएंगे Kali carb. ये तीनों ही 30 पोटेंसी में मिलाएंगे। फिर से सुन लीजिए, ranunculus 30, bryonia 30 और Kali carb 30। मैं नाम भी देते जाऊंगा, आप उन नामों का स्क्रीनशॉट लेकर के अपने पास रख सकते हैं। तो दूसरी बाटल में आप ये दवाएं बराबर मात्रा में मिलाएंगे। इसकी डोज भी सेम रहेगी। जो मिक्सचर बनेगा उसकी 5 बूंद सुबह, दोपहर और रात, दिन में 3 बार, या तो आप सीधे जीभ पर डालेंगे या एक चम्मच पानी में मिलाकर पियेंगे। और जो पहला फार्मूला था और ये दूसरा फार्मूला, इन दोनों के बीच में आपको कम से कम आधे घंटे का गैप रखना है। बस इसे आप डेली बेसिस पर लेते रहिए। आपका डॉक्टर आपको साथ में जो मेडिसिन दे रहा है आप उसे लेते रहिए, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। और लगातार 7 दिनों के बाद आप देखेंगे कि आपकी पसलियों का दर्द धीरे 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 कम होना शुरू हो जाएगा। 7 दिनों में ही कई सारे मरीज पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे। जिन्हें लगता है कि कुछ दर्द बाकी बचा है वो 10 दिनों तक और 15 दिनों तक इस फार्मूले का जैसा मैंने आपको बताया है वैसा का वैसा यूज करते रहे, पूरी तरह से आप पसलियों के दर्द से मुक्ति पा लेंगे। पर ध्यान रखें, जैसा मैंने आपको बताया कि किसी प्रकार का कोई कारण नहीं मिल रहा है, उस चीज के लिए ये फार्मूला है। तो इस फार्मूला का यूज कीजिए। नीचे कमेंट में बताइए आपको किस प्रकार के परिणाम मिल रहा है। मेडिसिन इजीली अवेलेबल हो जाएगी किसी भी होम्योपैथिक शॉप पर, ना मिले तो नीचे लिखे कॉन्टैक्ट नंबरों पर व्हाट्सएप पर संपर्क करके आप ये मेडिसिन मंगवा सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।